हिमाचल ने कई मुख्यमंत्री देखे, कोई छह बार तो कोई दो बार तो कोई पहली बार, लेकिन हिमाचल में स्वास्थ्य सुविधाओं और यातायात सुविधाओं की तस्वीरें ना के बराबर बदली। आजकल तो माना बर्फबारी है, लेकिन जब बर्फबारी भी नहीं थी तब भी ऐसी तस्वीरें हिमाचल के कई जिलों से सामने आई। आज एक बार फिर एक मरीज को घंटों पैदल सफर तय कर अस्पताल पहुंचाना पड़ा। जिला कुल्लू में बारिश और बर्फबारी से आम जनजीवन अस्त व्यस्त है। लग घाटी के समालंग गांव में बीती शाम के समय एक महिला की तबीयत खराब क्या हुई तो लग घाटी में बर्फबारी का दौर लगातार जारी रहा। गांव में सड़क सुविधा न होने के चलते लोगों ने महिला को पालकी में उठाया और 6 किलोमीटर भारी बर्फबारी में पैदल चलकर उसे सड़क तक पहुंचाया। उसके बाद मरीज को कुल्लू अस्पताल ले जाया गया, जहां पर महिला का इलाज चल रहा है। गांव के स्थानीय युवा राजेश मोहर सिंह से बात हुई, वो कहते हैं कि अभी तक गांव में सड़क सुविधा नहीं है और ऐसे में कोई बीमार हो जाए तो ग्रामीणों की परेशानी और बढ़ जाती है। डीसी कुल्लू आशुतोष गर्ग कहते हैं कि बर्फबारी के बीच भी बिजली व्यवस्था को बहाल करने में बोर्ड के कर्मचारी जुटे हुए हैं। मौसम अभी भी खराब चल रहा है, ऐसे में मौसम साफ होने के बाद ही सड़कों से बर्फ हटाने का काम शुरू किया जाएगा। लेकिन ये तो बात सड़क से बर्फ हटाने का है, जहां पर सड़क ही नहीं है वहां का क्या।
ये भी दवाई है, ये भी छोड़ भी नहीं सकता। अरे भाई साहब बोले शुगर के लिए थे, बोले दर्द के लिए बोले।